हेलो दोस्तों, आप सभी इस वक्त बात करेंगे यहाँ पर डिक्सन टेक्नोलॉजी के बारे में। इस कंपनी में जो latest news आ रहे हैं उसके बारे में डिस्कस करेंगे, जो आपको काफ़ी बड़ा इम्पैक्ट स्टॉक प्राइस पर और यहाँ पर आने वाले फ्यूचर में जो ग्रोथ है उसके बारे में भी आपको बता देंगे। सभी डिटेल देखना ज़रूरी है, उससे आपको पता चलेगा कि डिक्सन में आप शॉर्ट टर्म में किस तरीके से पैसे कमा सकते हैं और कंपनी क्यों अच्छा यहाँ पर रिटर्न जनरेट कर कर देगी। आप यहाँ पर आज देखेंगे तो डिक्सन टेक्नोलॉजी में हमें आउटस्टैंडिंग तरीके से तेज़ी देखने को मिली है, वो भी तीन परसेंट के ऊपर की, साढ़े तीन परसेंट हम कह सकते हैं, और पर शेयर पर एक सौ बीस रुपये का बेनिफिट निवेशक को मिला। डिक्सन टेक्नोलॉजी के रिजल्ट हम कह सकते हैं कि पॉजिटिव ही थे, हो सके उतना कंपनी ने अपने में ग्रोथ कर कर दिखाया। ये बात हमने यहाँ पर ज़रूर देखी है, ऐसा नहीं कि कोई भी पॉइंट इस कंपनी में पूरा निगेटिव था बोलकर। हाँ, कंपनी में थोड़ा बहुत उन्नीस बीस रहा, बट कंपनी इतनी ख़राब नहीं है कि बोले तो हम उससे एग्जिट कर कर निकल जाए। बट यहाँ पर देखिए अभी आपको क्यों इस कंपनी में अच्छी तरीके से रिटर्न जनरेट होते हुए नजर आएगा और यहाँ पर स्टॉक परफॉर्म भी क्यों करेगा। अभी पिछले एक महीने का चार्ट पैटर्न देखेंगे, इसमें भी आपको रिकवरी उतनी ज़्यादा देखने को नहीं मिली जितनी देखने को मिलनी चाहिए, और यहाँ पर ये स्टॉक भी अच्छा ही ज़्यादा करेक्शन में ही चल रहा है। एक टाइम में छः हज़ार के लेवल पर चलने वाला शेयर आज यहाँ पर हमें साढ़े तीन हज़ार पर मिल रहा है। तो इसमें आप यहाँ पर समझ सकते हैं कि आपको डिस्काउंट तो मिल रहा है जो फ्रेश एंट्री लेना चाहते हैं उनके लिए, और जो शॉर्ट टर्म में पैसे कमाना चाहते हैं इस कंपनी में पोजीशन बनाकर भी, उनको भी बता दो कि इसमें अच्छा खासा यहाँ पर क्वांटिटी तो उठाया ही जा रहा है। आज एक लाख चालीस हज़ार शेयर खरीद कर निवेशक ने रख लिए, और उसी के साथ यहाँ पर आप चेक भी कर सकते हैं स्टॉक कहाँ पर चलता था और आज कहाँ पर है। 6200 पर चलने वाला आज साढ़े तीन हज़ार के करीब मिल रहा है, और इसके अंदर बड़े से बड़े ब्रोकरेज फर्म ने अभी इसको होल्ड करने का रिकमेंडेशन दिया है। और ये जो न्यूज़ है आप तक पहुंचना ज़रूरी है क्योंकि लोग जल्दबाजी में बेचकर भी निकल जाते हैं। देखिए 29 जुलाई 2020 आज का ही लेटेस्ट अपडेट है, पाँच बजे यहाँ पर शाम को ये न्यूज़ आई है। ग्लोबल यहाँ पर जो फाइनेंशियल कंपनी है जो एनालिसिस कर कर रिकमेंडेशन देते हैं उनकी तरफ से बताया गया है कि डिक्सन टेक्नोलॉजी में आप यहाँ पर 3860 का जो टारगेट अचीव करते हुए देख सकते हैं, क्योंकि इतने अच्छे जो पॉजिटिव इस कंपनी में फैक्टर है वैसे आपको किसी के पास नहीं देखने को मिलेंगे। आप पता है ना आपको कि इसका जो इलेक्ट्रिक जो यहाँ पर हम कंज्यूमर का जो मार्केट शेयर है वो काफ़ी अच्छा पावरफुल है और आने वाले समय में तो ग्रोथ इसमें ज़रूर रहेगी। और उसी के साथ देखिए अभी यहाँ पर आईसीआईसीआई डायरेक्ट जो हम कह सकते हैं कि ब्रोकरेज फर्म है उनकी तरफ से 29 जुलाई अभी सात बजे अभी का ही लेटेस्ट ये टारगेट है। तो आप देखना लगातार बड़े ब्रोकरेज इसके बारे में क्यों कहते होंगे, क्यों? क्योंकि इसमें एक स्ट्रेंथ है, उन्होंने रिजल्ट देखे, आइडेंटिफाई किया, हमसे भी ज़्यादा उनके पास डाटा होता है यहाँ पर रिसर्च करने के बारे में। और ये देखिए यहाँ पर 4200 का उन्होंने टारगेट रिकमेंडेशन किया है डिक्सन में। तो आप यहाँ पर इसका पूरा जो सपोर्ट लेकर इसमें निवेश कर सकते हैं। उन्होंने काफ़ी कुछ चीज़ें बताई डिक्सन के बारे में और यहाँ पर हमें भी आउटलुक ये अच्छा लगता है कि इस कंपनी में जो पॉजिटिव चीज़ें हैं वो अच्छी रहेगी और कंपनी हमें ग्रोथ कर कर भी दिखाएगी। नेक्स्ट यहाँ पर मैं आपको दिखा भी सकता हूँ और एक ब्रोकरेज फर्म ने भी इसके टारगेट शेयर किए हैं, वो भी बताना मेरा काम है आपको। ये देखिए यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे, ये कल के टारगेट है, बट वो भी मैं आपको बता देता हूँ। जेपी फाइनेंस इस कंपनी ने 4500 के भी टारगेट दिए हैं। तो बहुत से यहाँ पर कंपनीज इसमें पॉजिटिव है, तो इसका फ़ायदा भी आप ले सकते हैं। जो आपको डिटेल इंपॉर्टेंट थी मैंने आपको बता दी। आई होप मुझे लगता है आप डिटेल समझ गए। Thank you so much.